नमस्कार, MP news की इस खास पेशकश चुनावी चर्चा और आज जो सीएम ने जो शपथ ली उस चर्चा में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं राहुल पटेल। आज हम चर्चा करेंगे दिन भर की उन राजनीतिक गतिविधियों की, किस प्रकार से सीएम सीएम कमलनाथ ने शपथ ली है, गोपनीयता की शपथ ली है और आज वो अठारहवें सूबे के अठारहवें मुख्यमंत्री बने हैं। आज इस पूरी चर्चा में हम बात करेंगे कि किस प्रकार से जम्बूरी मैदान में एक जो मेगा इवेंट कांग्रेस ने रखा गया था वो किस प्रकार से आगे बढ़ा और किस प्रकार विधिवत शपथ उन्होंने ली है और गोपनीयता की शपथ लेते ही वो मध्य प्रदेश के अठारहवें मुख्यमंत्री बन गए। और उसके आगे हम बात करेंगे क्या-क्या चुनावी चर्चा हुई, क्या-क्या मुख्यमंत्री ने अपने वचन पत्र में से किन-किन वचनों पर अमल किया है। आज इन सभी बातों पर, इन्हीं मसलों पर हम चर्चा करेंगे। हमारे साथ जुड़ चुके हैं हमारे सहयोगी संदीप मीणा जी। हम लगातार चर्चा करेंगे कि ये जो, जो पूरा एक मेगा इवेंट हुआ है, अठारहवें नंबर के मुख्यमंत्री बने हैं, इसके साथ बाकी सारी चीजों पर हम डीप में चर्चा करेंगे। आखिर कितना किसानों का कर्ज माफ हुआ है, बेटियों के लिए इस, इस पूरे जो मसले में क्या है और क्या है युवाओं के लिए, इन तमाम मसलों पर अब हम चर्चा करेंगे। हमारे साथ हमारे सहयोगी जुड़ चुके हैं संदीप मीणा जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। संदीप, सबसे पहला प्रश्न मेरा यह है कि किस प्रकार ये पूरा मेगा इवेंट रखा गया और क्या लगता है क्या कांग्रेस इस बार महागठबंधन की ताकत को मंच पर दिखा पाई है?
जी राहुल जी, मैं बताना चाहूँगा कि एक बड़े अंतराल यानी कि मध्य प्रदेश में पिछले पंद्रह सालों के बाद कांग्रेस की वापसी हुई है, या कहा जा सकता है कि पंद्रह सालों का सियासी वनवास खत्म हुआ। लिहाजा जैसे ही कांग्रेस का वनवास खत्म हुआ, हालांकि पूर्ण बहुमत कांग्रेस को नहीं मिला, लेकिन जैसे ही उनको बहुमत दूसरे दलों से समर्थन मिलने के बाद प्राप्त हुआ तो कहीं ना कहीं पूरे प्रदेश भर में लेकर जो है दूसरे अन्य राज्यों में भी जो कांग्रेस कार्यकर्ता थे उनमें एक अलग ही तरह का उत्साह देखने को मिला। क्योंकि जहां पर भाजपा की बात कहें या मोदी सरकार की बात कहें या भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह की बात करें, लगातार कांग्रेस को जो है भारत देश को कांग्रेस मुक्त देश बनाने की बात कह रहे थे। लगातार वो कह रहे थे कि राहुल गांधी जहां जहां भी जाते हैं वहां वहां कांग्रेस हारती है और भाजपा की सरकार बनती है। लेकिन ये मिथक टूटा और मध्य प्रदेश की बात हो, छत्तीसगढ़ की बात हो या राजस्थान की बात हो, इन तीनों ही राज्यों में ताबड़तोड़ तरीके से कांग्रेस की वापसी हुई है। और मध्य प्रदेश की बात करें तो मध्य प्रदेश में पिछले पंद्रह सालों से सत्ता से दूर कांग्रेस थी, यानी कि 2003 के बाद जो है अब 2018 में कांग्रेस की सरकार यहाँ पर आई है, तो एक अलग ही जोश देखने को मिला। और यहाँ पर जिस तरीके से देखा जाए कि कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी ने जिस तरीके से यहाँ पर ताबड़तोड़ सभाएं की है, लगातार उन्होंने दौरे किए हैं, तो कहीं ना कहीं उसका एक जो फैक्टर यहाँ पर देखने को मिला है, हम साफ तौर पर कह सकते हैं कि राहुल का मैजिक देखने को मिला, उसकी बदौलत जो है आज मध्य प्रदेश में कांग्रेस का सियासी वनवास खत्म हुआ और विधिवत तौर पर कमलनाथ ने जो कांग्रेस की पिछले आठ महीने पहले प्रदेश अध्यक्ष के तौर पर कमान संभाली थी, तो आज उनको राहुल गांधी की ऐलान के बाद जो है राज्यपाल आनंदीबेन पटेल ने विधिवत रूप से उनको सीएम पद की शपथ दिलवाई और वह जो विधिवत रूप से मध्य प्रदेश के अठारहवें सीएम बने। और उसके बाद जो ये पूरा एक इवेंट हुआ शपथ समारोह का, ये कांग्रेस ने एक बड़ा ही भव्य इवेंट बनाया इसको, क्योंकि मिशन 2018-19 नज़दीक है और कहीं ना कहीं उसी की ताकत दिखाने के लिए कांग्रेस ने एक बड़ा आयोजन किया। यहाँ यहाँ तमाम दलों के नेता आए, विपक्षी नेता भी आए हैं। जो अगर हम बात करें कि देश के 10 दलों के नेता इस शपथ विधि समारोह में एकजुट हुए और यहाँ पर कई तरह के यहाँ पर नज़ारे देखने को मिले और जिस तरीके से यहाँ पर एक ये भी देखने को मिला कि मुख्य पूर्व मुख्यमंत्री Shivraj Singh Chouhan यहाँ पर आए और जिस तरीके से उन्होंने एक शिष्टाचार राजनीति का परिचय दिया, कमलनाथ और Jyotiraditya scindia ने उनसे भेंट की और फिर अपने हाथ ऊपर उठाकर एकता का संदेश भी दिया। साफ तौर पर यहाँ पर एक तरफ तो राहुल गांधी ने अपना शक्ति प्रदर्शन किया, दूसरी तरफ कमलनाथ ने कमलनाथ के नेतृत्व में कांग्रेस का वनवास खत्म हुआ। वहीं तीसरी तरफ अगर हम बात करें तो शिवराज सिंह के साथ उन्होंने शिवराज सिंह ने वहां पर मौजूद रहकर यह संदेश भी देने की कोशिश की कि मध्य प्रदेश में भले ही हम विपक्ष में हैं, लेकिन कांग्रेस के साथ हाथ से हाथ मिलाकर विकास के काम आगे बढ़ाएंगे।
हाँ, तो कुल मिलाकर संदीप ने जो बात कही है कि शिवराज ने एक बार फिर जनता के बीच हाथ हिलाकर इशारा किया कि मैं विपक्ष में जरूर हूं लेकिन मैं जनता के साथ में हूं, मैं जनतों जनता के वादों और इरादों पर विपक्ष में रहकर उनकी जो कसौटी उस पर खरा उतरूंगा। और ऐसे उन्होंने जो एक शिष्टाचार की राजनीति होती है इसका एक बहुत बड़ा उदाहरण दिया है। चूंकि ये माना जाता है कि लोकतंत्र की मजबूती सिर्फ सत्ता से नहीं होती है, विपक्ष की कड़ी भी एक मजबूत होना लोकतंत्र की मजबूती कहा जाता है। तो कुल मिलाकर ये जो पहली अपडेट थी इसमें 18वें मुख्यमंत्री कमलनाथ बन चुके हैं और जिस प्रकार से 9 बार से सांसद रहे हैं, छिंदवाड़ा मॉडल की पूरे लगातार चुनाव प्रचारों में बात रही है, उसको कहीं ना कहीं अप्लाई करने का अब समय आ गया है। चूंकि जनता ने उन्हें जनमत दिया है, अब वो सत्ता पर काबिज हो पाए हैं। अब हम बात करेंगे सीएम जो कमलनाथ ने ये जो शपथ ग्रहण किया, इसमें कहीं ना कहीं विपक्षी के कुछ जो महागठबंधन के नेता थे वो नहीं पहुंच पाए। ऐसा क्यों हुआ संदीप? ऐसा ऐसी कोई खास जानकारी इस पर आप क्या कहना चाहेंगे? बात करें अगर सीएम की, पूर्व सीएम थे कहीं ना कहीं सपा सुप्रीमो अखिलेश यादव वो मौजूद नहीं थे, तो कहीं मायावती जो बीएसपी सुप्रीमो वो मौजूद नहीं थे। तो वहीं अगर हम सीएम पश्चिम बंगाल की बात करें तो ममता बनर्जी की जो जो मौजूदगी नहीं हो, हो पाना भी सियासी गलियारों में 2019 के लिहाज से एक बड़ा प्रश्न उठ के आ रहा है। तो क्या लगता है संदीप, ये जिस प्रकार से आपको लगता है कि जो महागठबंधन की जो ताकत थी, क्या वो मंच पे दिखाई दी?
जी, निश्चित तौर पर राहुल जी, मैं बताना चाहूँगा कि जिस तरीके से राहुल गांधी शुरू से ही महागठबंधन की बात कर रहे थे, महागठबंधन पर तो संशय उसी टाइम खड़ा होने लगा था जिस टाइम पर हम बात करें समाजवादी पार्टी ने जब जो चुनाव प्रचार हुआ भी नहीं, शुरू भी नहीं हुआ था, उस समय कांग्रेस से गठबंधन करने पर कहीं ना कहीं किनारे आ गई थी मायावती। वहीं आप बात करें अखिलेश यादव की, तो वो भी कहीं ना कहीं जो है गठबंधन की उनकी भी खबरें दूर हो गई और उन्होंने भी गठबंधन से किनारा कर लिया। तो कहीं ना कहीं भले ही कांग्रेस चुनाव पहले नहीं जीती थी, लेकिन गठबंधन पर जो है संशय लगातार खड़ा होने लग गया था। लेकिन जैसे ही कांग्रेस ने चुनाव जीता और 214 सीट लेकर आई, दो दो सीटों का उनको बहुमत चाहिए था, तो उसके लिए भले ही उसको अखिलेश यादव की बात की जाए, समाजवादी पार्टी की बात की जाए या बहुजन समाजवादी पार्टी की बात की जाए, इन्होंने अपना समर्थन जरूर दिया है, लेकिन कहीं ना कहीं गठबंधन पर अभी भी संशय, क्योंकि जिस तरीके से कमलनाथ की शपथ विधि से इन दोनों ही तीनों नेताओं ने जो है यहाँ मंच पर आने से दूरियां बनाई, तो कहीं ना कहीं उसको लेकर जो है सवाल उठने खड़े हो गए। क्योंकि जिस तरीके से देखा जाए कि जो जो घटनाक्रम चुनाव प्रचार से पहले हुआ, चुनाव मतदान से पहले जो घट घटनाक्रम हुआ, यहाँ पर मायावती ने उनको गठबंधन के लिए हामी नहीं भरी, वहीं आखिर समाजवादी पार्टी और कांग्रेस के बीच में गठबंधन नहीं हुआ। हालांकि राहुल गांधी ने उन्हें नोता, कमलनाथ ने उन्हें नोता जरूर दिया था, उन्हें इन्वाइट किया था शपथ विधि समारोह में, और कयास लगाए जा रहे थे कि यहाँ पर जब ये विपक्षी दल यहाँ पर एकजुट होंगे, वहीं अगर हम बात करें दिल्ली सीएम की, आम आदमी पार्टी के प्रमुख अरविंद केजरीवाल की, तो उनके भी आने की खबर थी, लेकिन वो भी नहीं आए। तो जिस तरीके से ये एक पूरा जो ट्रेलर यहाँ पर बनाया जा रहा था, जिस तरीके से पूरी स्क्रिप्ट लिखी जा रही थी मिशन 2019 की, वो कहीं ना कहीं असफल होती नजर आई। ये, ये राहुल गांधी के लिए भी बड़ा झटका है, क्योंकि ममता बनर्जी की बात हो, ये अपना आप में एक कद्दावर चेहरा है। अगर बात की जाए अखिलेश यादव की, तो ये उत्तर प्रदेश में और मायावती भी ये गहरी पैठ रखते हैं और ये एक बड़ी ताकत भी है अपने आप में। तो कहीं ना कहीं इन्हीं के सहारे राहुल गांधी मिशन 2019 की स्क्रिप्ट लिख रहे थे, लेकिन ऐन वक्त पर वो ही नहीं आए। तो कहीं ना कहीं ये एक महागठबंधन पर एक प्रश्न चिन्ह खड़ा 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 करता है कि जो राहुल गांधी महागठबंधन की बात कर रहे हैं, कहीं उन ये जो कपल कमलनाथ की शपथ विधि में इनकी गैर मौजूदगी है, कहीं ना कहीं ये जो है ये एक संशय पैदा करती है कि हो सकता है कि मिशन 2018 में ये गठबंधन नहीं देखने को मिले।
जी बिल्कुल, महागठबंधन पर एक बार और फिर प्रश्न चिन्ह खड़ा कर दिया है, क्योंकि सूबे के पूर्व पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव, मायावती और यूं बात कहें तो अरविंद केजरीवाल, इन तीनों की गैर मौजूदगी कहीं ना कहीं कई सवाल खड़े कर रही है। लेकिन अगर ये ट्रेलर की बात की जाए, 2019 का ट्रेलर दिखाना चाहती थी कांग्रेस, लेकिन ट्रेलर तो नहीं दिख पाया। लेकिन अगर हम बात करें इस इस जम्बूरी मैदान के मंच पर, तो जो ए, ए, एकता थी, विपक्ष की एकता थी, कहीं ना कहीं वो तो देखने को मिली है। लेकिन 2019 के लिहाज से कई लोगों ने इससे मुंह फेर लिया।
कयास लगाए जा रहे हैं कि यूपी में जो सीटों का बंटवारा है उसको लेकर कुछ अंतरकलह है। बाकी हम बात करेंगे अगले मसले की। कहा जा रहा है कि जिस प्रकार से विधिवत तरीके से सीएम कमलनाथ ने शपथ ली है, शपथ के तुरंत बाद वो वल्लभ भवन पहुंचे। नए जो 635 करोड़ की लागत से नया सीएम हाउस बनाया गया है वहां पर पहुंचे और उन्होंने कर्ज माफी के जो दस्तावेज थे उन पर भी हस्ताक्षर करें। तो संदीप जी, एक चीज बताएं कि ये जो पूरा एक मसला है किसान कर्ज माफी का, इसका पटाक्षेप करें, इसके पीछे की क्या है असली कहानी, क्योंकि मध्य प्रदेश का किसान कंफ्यूज हो रहा है। कांग्रेस ने तो अपना वचन निभाया, लेकिन क्या है इसके पीछे की पूरी सियासी कहानी और क्या है इसकी असलियत, उसके बारे में जरा विस्तार से बताएं संदीप।
जी राहुल जी, मैं बताना चाहूँगा कि किसान कर्ज माफी का जो फैक्टर है, यही कांग्रेस का वही टर्निंग पॉइंट है जिसकी वजह से तीन राज्यों में कांग्रेस जिंदा होकर उठी, यानी कि यहाँ पर कांग्रेस ने अपनी सत्ता हासिल की। यानी कि जहाँ पर कांग्रेस को कहा जा रहा था कि कांग्रेस मुक्त हो जाएंगे ये प्रदेश, लेकिन किसानों की कर्ज माफी का जो फैक्टर चला है उसी ने कांग्रेस को तीन राज्यों में सत्ता की कुर्सी पर बैठा दिया। तो साफ तौर पर यहाँ पर जो है राहुल गांधी की घोषणा सीएम बनने के बाद कमलनाथ की ये पहली प्राथमिकता थी और जैसे ही उन्होंने शपथ ली उसके बाद कमलनाथ पूरे ताबड़तोड़ तरीके से एक्शन में नजर आए, सीएम हाउस गए, कुर्सी पर बैठे और सबसे पहले उन्होंने उस फाइल को उठाया जिस फाइल में कर्ज माफी की डिटेल थी, यानी कि अपने सिग्नेचर किए, अपने हस्ताक्षर से उस फाइल को पास की और पूरे तमाम जो दिशा निर्देश है, जो गाइडलाइन है किसान कर्ज माफी को, उसको लेकर निर्देश दिए, दिशा निर्देश दिए कि जो दो लाख तक का किसानों का कर्ज है वो माफ किया जाएगा। अब मैं यहाँ पर बात करना चाहूँ आंकड़ों की, तो किस तरह के कर्ज माफी होगी, क्या उसकी रणनीति होगी, तो मैं यहाँ पर आपको बता देना चाहता हूं कि जो किसानों की कर्ज माफी का ऐलान किया है और जो फाइल पास की है उसके मुताबिक हमारे पास जो सूत्रों से MP news के स्टूडियो में जो खबर आ रही है उससे यह है कि मध्य प्रदेश के 33 लाख किसानों को इसका फायदा होगा।
जी जी जी।
यानी इसमें सहकारी बैंक है, राष्ट्रीयकृत बैंक है, ग्रामीण है, ग्रामीण विकास बैंक है और निजी बैंक।
मतलब
टोटल अगर हम आकलन करें तो इनमें सत्तर हजार करोड़ रुपए का कर्ज है, जिनमें से छप्पन हजार कर्ज करोड़ का जो कर्ज है वो माफ किया जाएगा और इसका फायदा इकतालीस लाख किसानों को मिलेगा। यानी कि साफ तौर पर बड़े पैमाने पर किसानों को लाभ मिलेगा। लेकिन जो किसान सोच रहे थे यहाँ पर कि जिनके ऊपर भी कर्जा है वो सब माफ हो जाएगा, लेकिन यहाँ पर भी कुछ शर्तें हैं, वो मैं आपको बता देना चाहता हूँ।
जी जी एक बड़ी अपडेट है MP news के सभी दर्शकों के लिए कि जो एक लगातार मध्य प्रदेश में सबसे बड़ा प्रश्न था पहले कि कौन बनेगा सीएम, उससे पर्दा उठते ही एक बड़ा प्रश्न हर जनमानस, हर किसान के दिमाग में है कि किसका कर्जा होगा माफ। चूंकि ये एक तरह का भ्रम चल रहा है कि दो लाख का कर्ज माफ हुआ है, तो कई प्रश्न हैं जो आपके दिमाग में हैं। हम उन प्रश्नों को खंगालते हुए कुछ आपको इनआउट्स दे रहे हैं, कुछ उसके इनपुट दे रहे हैं, कृपया ध्यान से सुनिए। इसमें जो संदीप एक बड़ी बात आई है कि किन किन किसानों कर्ज माफ होगा और किन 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 बातों को ध्यान रखते हुए कर्ज माफी का पूरा मसौदा तैयार किया गया है। इसमें एक और बड़ी बात जो आप कहना चाह रहे हैं कि कुछ एक कंडीशंस हैं कि किन किन लोगों का कर्ज माफ होगा, तो संदीप जी जरा विस्तार से बताएं कि किन किसानों का कर्ज माफ होगा इसमें।
जी, मैं बताना चाहूँगा कि सबसे पहले जो कंडीशन है कि जिन किसानों ने सिर्फ खेती के लिए ही कर्जा लिया है, सिर्फ उन्हीं का कर्ज माफ़ होगा दो लाख तक का। यानी कि जिन लोगों ने अपने कुएं की खुदाई के लिए कर्ज लिया हो या ट्रैक्टर के लिए कर्ज लिया हो या फिर अन्य उपकरण, कृषि से संबंधित अन्य उपकरण खरीदने के लिए कर्जा लिया हो, तो वो ये ध्यान रखे किसान कि वो कर्जा माफ़ नहीं होगा। ये जो सूत्र कह रहे हैं, जो सूत्रों से हमारे पास खबर आ रही है, उनके हवाले से हम बता रहे हैं कि जो खेती के लिए जो कर्जा लिया है वही सिर्फ माफ़ होगा। और मैं यहाँ पर एक और आपको बताना चाहूँ कि यदि किसानों ने दो या तीन बैंकों से कर्जा ले रखा है तो सिर्फ तो ये सिर्फ सहकारिता बैंक का ही कर्जा माफ़ होगा, बाकी के बैंकों को कर्जा माफ़ नहीं होगा, चाहे वो आपका दो लाख के कम का हो, लेकिन अगर वो सिर्फ सहकारिता बैंक में ही आपका कर्जा है तो वही माफ़ होगा, दूसरी बैंकों का कर्जा माफ़ नहीं होगा।
बड़ी अपडेट है ये।
मैं यहाँ पर ये जो आप साफ तौर पर यहाँ पर बात कर रहे थे किसानों, एक ये भी था कि जब कांग्रेस ने ऐलान किया था कि कर्ज, किसानों का कर्ज माफ़ करेंगे, तो किसानों को लग रहा था कि जितना हमारे ऊपर कर्जा है उतना सारा माफ़ हो जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं होगा, सिर्फ दो लाख तक का ही कर्जा माफ।
अच्छा, एक और एक और प्रश्न मैं आपको इंटरप्ट करना चाहूंगा। एक और बड़ा प्रश्न चल रहा था संदीप जी की, लगातार जैसे केसीसी अकाउंट है या किसी के पास में एसबीआई का भी अकाउंट है, और अगर हम बात करें तो कहीं ना कहीं जो ग्रामीण विकास बैंक का भी अकाउंट है, एक नाम पर अलग अलग जगह दो दो लाख या चार चार लाख से ज्यादा के कर्जे हैं। यानी मेरा अकाउंट अगर किसी एक बैंक में है, वहां मेरे नाम से दो लाख का कर्ज है या और किसी अन्य बैंक में दो लाख का कर्ज है, तो क्या ये चार लाख माफ होगा या सिर्फ एक ही बैंक का दो लाख माफ होगा?
नहीं नहीं, मैं यहाँ पर आपको बताना चाहूँगा कि ये जो आप अलग-अलग बैंक अकाउंट की बात कर रहे हो, तो यहाँ पर सिर्फ अगर आपका सहकारिता बैंक में अकाउंट है या फिर आपका क्रॉप लोन है, अगर सहकारिता में नहीं, अगर आप क्रॉप लोन में ग्रामीण विकास केंद्र बैंक में है तो सिर्फ उस वही दो लाख रुपए माफ़ होगा। अगर दूसरे आपके निजी बैंक में एस बी आई में बात हो या पी एन बी में बैंक की बात हो या दूसरे अन्य बैंकों में कर्ज, कर्जा हो आपका, तो वो माफ़ नहीं होगा, सिर्फ एक ही बैंक का कर्जा माफ़ होगा।
ये बड़ी अपडेट है आप सभी दर्शकों के लिए कि जिस प्रकार से किसान कर्ज माफी पर लगातार प्रश्न चिन्ह खड़ा हो रहा था, उस पर से अब पर्दा उठ गया है। जो सूत्रों के हवाले से खबर आ रही है उसमें साफ तौर पर कहा गया है, यदि आपके नाम से एक अकाउंट है तो अगर मल्टीपल अकाउंट्स हैं तो उस एक अकाउंट जो कि सबसे पहले अगर हम बात करें तो ग्रामीण विकास बैंक कॉरपोरेशन के जो अकाउंट है, सहकारिता के जो अकाउंट है, सबसे पहले उनका दो लाख रुपए का कर्ज माफ होगा। बाकी बैंकों के जो कर्ज हैं वो जस के तस रहेंगे और एक व्यक्ति के नाम से अगर मल्टीपल अकाउंट्स हैं तो उसके सिर्फ और सिर्फ एक ही खाते से दो लाख का कर्ज माफ होगा। एक बड़ी अपडेट है संदीप, इसके अलावा आपके पास कोई किसान कर्ज माफी को लेकर कोई एक बड़ी अपडेट आ रही है, आपको लगता है कि इनमें और कुछ जानना चाहते हैं या और कुछ इसमें आप बताना चाहते हैं?
जी राहुल जी, मैं बताना चाहूँगा कि सबसे बड़ी तो अपडेट यही है कि किसान की के जैसे ही कर्ज माफ़ी का ऐलान हुआ तो किसानों को लगा कि अरे यार मेरा तो अब कर्ज माफ़ हो जाएगा, सारा कर्जा माफ़ हो जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं है। सबसे बड़ा काम कारण यही है कि किसानों का दो लाख का कर्जा माफ़ होगा, लेकिन वो खेती से संबंधित जो कर्जा ले रखा है वही कर्ज माफ़ होगा उनका। अन्य उपकरणों के लिए जो भी उन्होंने लिए है, हाँ, उसके लिए उसका कर्जा माफ़ नहीं होगा।
जो ट्रैक्टर ट्रॉली इस तरह से।
और एक और बात यह है कि किसानों के लिए कर्ज माफ़ी का जो ऐलान किया है, इससे कहीं ना कहीं किसानों को तो राहत है, लेकिन अगर हम बात करें बैंकों की तो बैंकों पर भा, भारी वजन पड़ेगा इसका, क्योंकि आ, ये निर्भर करेगा कि शासन उन्हें किस तरीके से, किस रणनीति के तहत उनको अमाउंट देता। अगर नगद अगर बैंकों को अगर शासन पैसा देगा तो इससे बैंकों की अर्थव्यवस्था में सुधार होगा, दुरुस्त होगी। लेकिन अगर एक मुश्त अगर किसान बैंकों में अगर सरकार ने पैसा नहीं जमा किया तो बैंकों की आर्थिक स्थिति पे भारी संकट पड़ेगा और भारी यहाँ पर दबाव देखने को मिलेगा और जिसका असर किसानों पर सीधा पड़ेगा।
जी बिल्कुल, एक बड़ी अपडेट है, जिस तरह की जानकारी संदीप जी ने प्रोवाइड की है उसके हिसाब से किसानों का कर्ज तो माफ होगा, लेकिन कहीं ना कहीं जो बैंकों की आर्थिक स्थिति है वो कहीं ना कहीं खराब हो जाएगी, या यूँ कहें कि वो पटरी से उतर जाएगी। तो तमाम जो ये अपडेट आ रही है कि किसानों का कर्जा तो माफ होगा, लेकिन सत्तर हजार करोड़ का जो एक वित्तीय बोझ मध्य अगर, अगर सारे बैंकों की बात करें तो उनके ऊपर कहीं ना कहीं पड़ता हुआ नजर आ रहा है। बहरहाल किसान इससे खुश हैं, लेकिन कहीं ना कहीं हमें यह भी देखना होगा कि बैंकों की स्थिति क्या है और प्रशासन की बाकी जो सुख सुविधाएं और बाकी योजना है उस पर कैसा फंड जुटा पाती है, तो ये तो आने वाला कल बताएगा। अगली, अगला मेरा जो एक प्रश्न है कि इसके बाद तुरंत बाद वो भवन से निकले और उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो एक ताबड़तोड़ जिसको प्रेस कॉन्फ्रेंस कहते हैं, उसमें कई वादों और इरादों और वचनों की बात की। तो आगामी दिनों के लिए उन्होंने क्या-क्या घोषणाएं की है, उन पर किस तरह की तरजीह मिल सकती है, उन पर कैसे मोहर लग सकती है। साथ ही साथ दो से तीन बड़ी घोषणाएं की, चाहे वो विवाह योजना हो, बालिकाओं की विवाह योजना से संबंधित हो, चाहे वो क्लस्टर्स की बात हो, चाहे बिजनेस की बात हो, चाहे रोजगार की बात हो, इन तमाम मसलों पर हम बात करेंगे। संदीप जरा विस्तार से बताएं। एक सबसे पहले अगर हम बात करें तो उन्होंने एक सबसे बड़ी जो घोषणा की है किसान कर्ज माफी के बाद, जो सबसे बड़ी बात यह कही थी कि यदि कोई मध्य प्रदेश के अंदर कोई वित्तीय निवेश करता है, जी हाँ, या कोई कंपनी खोलता है, तो वहां के जो लोकल लोग हैं सत्तर प्रतिशत उन लोगों को रोजगार देना होगा।
जिससे कि पलायन की स्थिति न निर्मित हो, ताकि जो लोग मध्य प्रदेश में हैं वो कहीं पंजाब, चंडीगढ़ या हरियाणा, दिल्ली, अलग-अलग राज्यों में जाकर जो रोजगार ढूंढते हैं उस समस्या को सीधा उन्होंने टारगेट किया है। तो संदीप, ये आपको लगता है कि ये योजना युवाओं को अट्रैक्ट कर पाएगी? क्योंकि इस प्रकार की जो योजना है पिछली सरकार इसमें कहीं ना कहीं फेल नजर आई थी। सत्तर प्रतिशत लोकल लोगों को रोजगार देना कहीं ना कहीं एक बड़ा बड़ी एक योजना सामने आ रही है। इसका जमीनी स्तर पे कितना अमल होता है ये तो आने वाला कल बताएगा, लेकिन कमलनाथ की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उसमें सबसे बड़ा पॉइंट अगर हम बात करें किसान कर्ज माफी के बाद, वो था सत्तर प्रतिशत लोकल रोजगार मुहैया कराए जाएंगे। संदीप जी बताएं इस पर विस्तार से कि क्या क्या कुछ कहा प्रेस कॉन्फ्रेंस में कमलनाथ जी ने।
जी राहुल जी, लगातार कांग्रेस जब विपक्ष में थी तो लगातार बेरोजगारी को लेकर प्रदेश सरकार यानी कि शिवराज सरकार पर लगातार निशाना साध रही थी और जो जिस तरीके से मध्य प्रदेश में बेरोजगारी को लेकर प्रदेश का जो युवा था जो नाराज़ नज़र आ रहा था, कहीं ना कहीं उसने कांग्रेस को चयन किया है, कांग्रेस को सत्ता पर बैठाया है। अब जो है कमलनाथ की जिम्मेदारी बनती है कि वो किस तरीके से जो प्रदेश के बेरोजगार युवा है उनको किस तरीके से रोजगार मुहैया करवाए। उसी के तहत जब उन्होंने सीएम पद की विधिवत शपथ ली, उसके बाद जब उन्होंने पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस की तो उनको ये आभास हुआ कि किसान की कर्ज माफी के बाद उनकी सबसे बड़ी प्राथमिकता है कि मध्य प्रदेश के जो बेरोजगार युवा हैं उनको किस तरीके से रोजगार उपलब्ध कराएं। उसी के तहत उन्होंने ये जो टर्म एंड कंडीशन जो बताई है कि मध्य प्रदेश में जो भी नया जो उद्योग स्थापित होगा उसमें जो लोकल जो युवा हैं वो सत्तर प्रतिशत युवाओं को रोजगार मुहैया करवाना पड़ेगा। तो जाहिर सी बात है यहाँ पर कमलनाथ का लक्ष्य है कि जो उन्होंने बेरोजगारी दूर करने का जो वचन दिया मध्य प्रदेश के युवाओं को, कहीं ना कहीं उसी के रणनीति के तहत उसी वचन पर खरा उतरने के लिए उन्होंने ये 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 जो अपना नियम है, ये निर्देश जारी किया और ये फैसला सुना है कि सत्तर प्रतिशत जो युवाओं को रोजगार देंगे। ये एक बड़ी कोशिश होगी जिस तरीके से मध्य प्रदेश में उद्योग स्थापित करने की अपार संभावना है, तो उसी के तहत जो एक कमलनाथ खुद जो है एक माहिर उद्योगपति है, बड़े उद्योग जगत से भी आते हैं, तो कहीं ना कहीं वो जो है मध्य प्रदेश को एक बिजनेसमैन की जो थिंकिंग होती है उसकी तरह से मध्य प्रदेश को चलाने की कोशिश करेंगे और उसी के तहत उन्होंने ये अपना एक्शन प्लान बनाया कि किस तरीके से नए जो बेरोजगार युवा हैं उनको रोजगार उपलब्ध कराया जाए।
जो निश्चित तौर पर जिस प्रकार से कमलनाथ ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बेरोजगार युवाओं को एक बड़ा तोहफा दिया है, वहीं निवेशकों के लिए एक चेतावनी भी दे दी है कि यदि मध्य प्रदेश में निवेश करना है और जो सरकारी स्कीमों के तहत इंसेंटिव पाना है या बकाया छूट पाना है तो उसके लिए आपको सत्तर प्रतिशत लोकल युवा जो मध्य प्रदेश के हैं उनको रोजगार देना जरूरी है। बहरहाल ये एक बड़ा फैसला है कांग्रेस के लिए, कितना ट्रम्प कार्ड साबित होगा ये तो दो हज़ार उन्नीस का इलेक्शन बताएगा, लेकिन युवाओं को अट्रैक्ट करने वाली जो बात है कमलनाथ ने अपने पहले ही प्रेस कॉन्फ्रेंस में कर दी। अगली अगर हम बात करें उसमें जो क्या-क्या घोषणाएं हुई, क्योंकि प्रेस कॉन्फ्रेंस में लगातार उन्होंने, अगर हम बात करें प्रेस कॉन्फ्रेंस को सुन के ऐसा लग रहा था कहीं ना कहीं कमलनाथ अट्रैक्टिव मूड में है, थोड़े से गंभीर स्वभाव से कह रहे थे कि मुझे चिंता भी है, मुझे डर भी लग रहा है। वो वहीं कर्मचारियों को नसीहत देते हुए नजर आए कि यदि किसी कर्मचारी ने बात नहीं मानी, लोकल लोगों की बात नहीं मानी और मेरे पास यानी सीएम कमलनाथ के पास कोई एस्केलेशन आएगा तो मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा। इसमें साफ तौर पर उनका कहना था कि जो प्रशासनिक अधिकारी है, जो कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी पर आरोप लग रहे थे कि प्रशासनिक जो डिप्लोमेटिक्स हैं वो कहीं ना कहीं सत्ता पर हावी हो रहे थे, ऐसे में उन्होंने पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस में साफ कर दिया कि यदि मेरे पास कोई इस प्रकार का एस्केलेशन आया तो अच्छी बात नहीं होगी। साफ कहना था कमलनाथ का कि जो ग्राउंड लेवल पर दुरुस्त की जा सकती व्यवस्थाएं, उन व्यवस्थाओं को दुरुस्त करें और आगे की बात करें। उन्होंने चार कहीं ना कहीं क्लस्टर्स की बात कही है रोजगार के लिए कि चार रीजन्स पे एक प्लांट लगेंगे, कहीं ना कहीं रेडीमेड के प्लांट लगाए जाएंगे क्लॉथ से संबंधित, वो सारी क्या बातें थी तमाम। और इसके बाद भी उन्होंने जो तमाम बातें कही है प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान उन पर प्रकाश डालें, उन पर विस्तार से बताएं कि क्या-क्या और प्रेस कॉन्फ्रेंस में madhya pradesh की जनता के लिए था, युवाओं के लिए था, किसान के लिए था और बालिकाओं के लिए था। एक बड़ी अपडेट है, बताएं संदीप जी जरा विस्तार से।
जी, निश्चित तौर पर राहुल जी जैसे ही सीएम बने, सीएम की कुर्सी पर काबिज हुए, उन्होंने अपने बतौर सीएम पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस की और पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने प्रदेश की जनता की बात करें हम, चाहे महिलाओं की बात करें, किसानों की बात करें, युवाओं की बात करें, उन सभी के लिए उन्होंने अपनी सरकार का खजाना खोल दिया। यानी कि एक तरीके से कहें तो उन्होंने सौगातों की झड़ी लगा दी। हम बात करें सबसे पहले महिलाओं की, तो उन्होंने सबसे पहले जो फैसला लिया किसान कर्ज माफ़ी के बाद, जो उन्होंने दूसरा फैसला लिया वो ये लिया कि कन्यादान योजना, यानी कि जो युवतियां हैं उनकी जो शादी होती है, जो विवाह सहायता राशि थी वो जो पहले अट्ठाईस हज़ार बताई जा रही थी वो अब बढ़ा के उन्होंने इक्यावन हज़ार कर दी। यानी कि साफ तौर पर यहाँ पर एक बड़ी राहत दी है।
बड़ी अपडेट।
और जो गरीब तबका जो था वो कहीं ना कहीं अपनी बेटियों की शादी के लिए जो कहीं ना कहीं उसको निराशा हाथ लगती थी, परेशानी आती थी, उस परेशानी को यहाँ पर कमलनाथ ने मरहम लगाने की कोशिश की और यहाँ पर लड़कियों को एक बड़ी राहत दी। अगर हम वही बात करें दूसरी, तो उन्होंने यहाँ पर वादा किया है कि madhya pradesh में चार गारमेंट्स जो है पार्क खोले जाएंगे, यानी कि ये भी एक बड़ी राहत है, यहाँ पर बड़ी खुशखबरी है। वहीं अगर हम एक और अपडेट की बात करें तो उन्होंने यहाँ पर युवाओं को जो है जो दस हज़ार अनुदान देने की बात की है।
बिल्कुल बिल्कुल
वहीं अगर हम एक और बात करें तो उन्होंने जो madhya pradesh में रसोई गैस होती है उसको कहीं ना कहीं सौ प्रतिशत, सौ, सौ रुपये की छूट देने की बात की। तो ये तमाम तरह के जो वादे हैं वो उन्होंने किए, उनके दिशा निर्देश भी जारी कर दिए। वहीं साथ ही उन्होंने अधिकारियों को अल्टीमेटम भी दिया कि जो अब तक के अधिकारी जो थे, कहीं ना कहीं उनका साफ तौर पर इशारा था कि जो अधिकारी भाजपा की सोच रखकर काम करते थे वो अधिकारी अपनी सोच चेंज कर दे। यानी कि साफ तौर पर कमलनाथ ने यहाँ पर अधिकारियों को चेतावनी भी दी, अल्टीमेटम भी दिया और उन्होंने कहा कि अब आपको जो है कमलनाथ सरकार के साथ कदम से कदम मिलाकर काम करना होगा। जो अधिकारी भाजपा की सोच रखकर काम करते हैं वो अपनी सोच को बदल दे। यानी कि साफ तौर पर यहाँ पर उन्होंने चिंता भी जाहिर की कि मध्य प्रदेश में उन्होंने शपथ लेते ही कमलनाथ को अपनी जिम्मेदारी का आभास हुआ और उन्होंने जैसे ही पत्रकारों से बातचीत करने के लिए एंटर हुए अंदर, तो उन्होंने सीधे साफ तौर पर उन्होंने बात कही कि उनके पास समय बहुत कम है। यानी कि लिहाजा उनके इस बात से ये प्रतीत हो गया कि कमलनाथ अपनी जिम्मेदारी को बखूबी समझ गए हैं और अब उन्होंने अब उन्हें सूबे के मुखिया के तौर पर काम करना है और अपनी जिम्मेदारियों को जल्द से जल्द जो जनता से उन्होंने अपने वचन दिए थे, जो वचन दिए उन वचनों को पूरा करना है और जो जनता की आशा और अभिलाषा थी उनकी आशाओं पर खरे उतरना है, क्योंकि जनता जो है कमलनाथ को बहुत ही आशा भरी नज़रों से देख रही है और एक उम्मीद है कमलनाथ से कि उनकी जो है यहाँ पर मांगे पूरी होंगी, उनके जो वादे किए गए थे वो पूरे किए जाएंगे। तो तमाम तरह के जो वचन हैं उनको सिलसिलेवार रूप से क्रम वाइज की बात करें तो लगातार कमलनाथ का ये सिलसिला वचनों को पूरा करने का शुरू होगा और आने वाले दिनों में और भी कई ऐसे वचन हैं जो पूरे किए जाएंगे। अगर हम बात करें जिस तरीके से मध्य प्रदेश में उन्होंने गो मंत्रालय खोलने की बात कही तो, तो ये भी एक बड़ा मुद्दा है जिस जिसके तहत हम देख रहे थे कि लगातार संत समुदाय भी मांग करते हुए नजर आ रहा था गो मंत्रालय की। वहीं एक और हम मुख्य वचन की बात करें तो ये वचन पर सभी की नज़रें टिकी हुई है, कहीं ना कहीं ये वचन जैसे ही पूरा होगा, क्योंकि ये इस इस जो कांग्रेस ने अपने वचन पत्र में जो सरकारी संस्थान है उनमें संघ की शाखाओं पर प्रतिबंध लगाने की बात कही थी, एक बड़ा मुद्दा भी बना जिसको लेकर एक बड़ा विवाद भी देखने को मिला।
जी जी
अब मध्य प्रदेश पे चूंकि कांग्रेस की सरकार बन गई है तो यहाँ पर एक तरफ देखना होगा कि जो उन्होंने अपना वचन दिया वो पूरा करते हैं या नहीं। अगर उन्होंने वचन पूरा किया तो किस तरीके से हिंदू संगठन यहाँ पर कांग्रेस के खिलाफ मैदान में आएगा, किस तरीके से आरएसएस यहाँ पर कांग्रेस के खिलाफ प्रदर्शन करेगा और भाजपा भी लगातार इस मुद्दे को लेकर भुनाने की कोशिश करेगी। तो एक तरफ तो यहाँ पर वचन पूरे करने का भी जो उन पर वजन है और दूसरी तरफ विरोध की भी संभावनाएं देखी जा रही, तो कहीं ना कहीं यहाँ पर बड़ी असमंजस की स्थिति देखने को मिलेगी कांग्रेस के सामने। और यहाँ पर क्योंकि अगर ऐसा होता है तो ये कहीं ना कहीं हिंदुओं को एक तरीके से यहाँ पर कांग्रेस के विरोध में करने का भी सबब देखने को मिलेगा। और भाजपा जो है, क्योंकि विपक्ष भी यहाँ पर तगड़ा देखने को मिल रहा है, 109 सीट लेकर भाजपा बैठी है, तो कहीं ना कहीं इस मुद्दे पर गहरा जो है यहाँ पर संघर्ष देखने को मिल सकता है। हालांकि कांग्रेस का ये वचन है, अब देखना हो किस तरीके से ये वचन पूरा किया जाता है।
बहरहाल अगर पूरी अपडेट की बात करें तो कमलनाथ ने पहले दिन ही ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करी, चाहे वो शपथ ग्रहण समारोह की हो या शपथ ग्रहण समारोह के बाद अपना सबसे बड़ा वचन किसानों की कर्ज माफी का हो, उस पर हस्ताक्षर किए। साथ ही कई ऐसी सौगातें, चाहे वो युवा हो, चाहे बालिकाएं हो, चाहे महिला हो, सबको सौगात देते नजर आए। बहरहाल हम लगातार इन अपडेटों के लिए आपसे बने रहेंगे। आप लगातार देखते रहिए MP news, ताजा तरीन खबरों के लिए जुड़ते रहिए और खबर की तह तक क्या है, उस खबर के पीछे की असली कहानी हम लगातार आप तक पहुंचाते रहिए। आप लगातार बने रहिए MP news पर। नमस्कार।